हेलो फ्रेंज वेलकम बैक तो माय चानल आज मैं आपको एक बहुत ही वंडरफुल प्लांट के बारे में बताऊंगी जो कि मेरे हाथ में आप देख सकते हूं गाइस इस प्लांट का नाम है हड जोड ये एक बेल होती है लता होती है और बहुत ही चमतकारी एफेक्ट है इसके हड जोड इसका नाम क्यों है क्यों कि ये हड़ियों को जोडने के काम आता है और स्कूइत की बहुत अच्छे पहचान होंगी कैसे इस तरह की लंबी-लंबी बेल होगी देखे यह आसे बस सीधे-सीधे होती जाती है यह आप देख पा रहे हैं तरह से पुरी-की-पुरी बेल है और मैं एक छोटी सी नाह है मेरे पास इसमें ही मैं लगाई थी इतना सा पीस लाकर आप लगा दू कहीं से और उसी से बढ़ने लगती है अब यह देखे इसमें यह चुट चुटे पीसे आपको दिख रहे होंगे यहां पर चोटा सा पीस है फिर यहां पर चोटा सा पीस है इसमें देखे इसमें भी इसी तरीके से अलग लग डिमार्केशन है यहां से यहां तक यहां तक यहां तक य देती हूं कि इस तरीके से तो यह डिमार्केशन अवेलबल है यही इसका सद्धान है कि क्योंकि हडियों की तरह इसमें जोड दिखते हैं हमको पहचान भी है कि एक साइट तो पत्ती है और एक साइट इस तरीके से टेंडल निकला हुआ है यह थोड़ा टेंडल पुराना हो कि एक साइट तो देखें आप इसकी पती निकल गए यहां से पती निकल गए और एक यहां पर टेंडल है इसी तेंडल से किसी भी उससे अगर इसको सहारा मिल रहा है तो पूल लेती चले जाएगी तो यह हमारी हड़ जोड है यह बेल के फॉर्म में है पहचानने का तरीका मैंने आपको बताया ऐसे पीसे में होगी लेग्स लेग्स होंगे एक साइडिस के लीफ निकली होगी दूसरे वाले साइडिस में टेंडल होगा इतना सा पोशन या करिबन इतना पोर्षन लाके कहीं से अवेलेबल हो जाए आपको तो लाके मिट्टी में लगा दें धीरे- तो मैं आपको क्या बताओं बहुत अच्छे रिसर्ट स्टाडीज हुए हैं बहुत बहुत बहतरीन लेवल पेस्ट पे क्या शर्मॉक से प्रेसेंट हैं तो अब बात करते हैं कैसे आप यूज करें सबसे पहले करीबन इतना पॉर्शन लें आप इसको है ना एक इसका जो ग् जिस इस उता है चैनी बना के आप खा सकते हो छक्राज हएं पहले चटनी हो गई दूसरी चीज होगी कि जितना पार्ट में आप ने यह इतना पार्ट में उससे आधी मात्रा में आप जाधा भी ले सकते हम थोड़ा जाधा था निया लेकर तीन चाहर द्डिया लेको आधा अब बात आती है में जो इसका काम है कि हडियों को जोड़ेगा कैसे है तो हडियों के उसके लिए हड जोड नाम से हमालया कंपनी बहुत फेमिस है आप सब जानते हो वहां पे जोड़े पेस्ट बनाके जहां भी आपको दिक्कत है अगर उतर चुका है तो भी आप लगा सकते हैं प्लास्टर वाले को बोलो प्लास्टर लगाने से पहले इसको लगा कि फिर अपना वो जो भी लगाना है उनको लगाए उसके भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स है या फिर इसका पाउडर अवेलेबल होगा तो पाउडर के साथ लगा दे पेस्ट लगाना फिर वो सडने का डर रहेगा है यह काम आप पर सकते हो दूसरी चीज आप इसका रस निकाल के पी सकते हो वो भी आपके लिए उक्वली बेनिफिशल होगा एक प्रॉब्लम जो आएगी तो थोड़ा टिंगलिंग सेंसेशन होगा जीब में और थोड़ी देर तक रहेगा यहां गले में भी महसूस होगा कि सुई सी चुप रही है लेकिन उससे घबराना नहीं है कोई भी ऐसी सबजी जिसे अर्वी होगा ही सूरण हो गया है जिम्मीकंद हो गया जिसे बोलते है तो वो जिसमें बहुत जादा कैल्शियम ऑगसलेट होगा वो आपको टिंगलिंग सेंसेशन करेगी ही करेगी जीब के ऊपर तो कोई घबराने वाली दिक्कत नहीं है आप यह प्लांट प्लीज लाएं अगर आपको बाय की दिक्कत है गाउट है गठिया बाय है कैल्शियम माण की कमी है यह आप अपने orieट में लेना शुरू करें पेनों क्योख तो इसको कशने बहुत जादा नहीं हो क्यूंकि दवाई है एक क्यआ और किसा से 10 पीग सम aap यह वह थे में यह कुछी दिनों में इस तरह से मैंने इसको इसको सपोर्ट के लिए दिया हुआ है जाइस तो इंजॉए दे प्लांट इस बोटनिकली इस नोन अस साइसस को ड्राइंग लैरिस वाइट एसी फैमिली का प्लांट है और यह दिखिया यहां से थोड़ा टूट सा भी गया है अब इसको थोड़ा सा परिशान कर दिया मैं तो आप इस प्लांट को यूज कीजिए कोई चीज समझ नहीं आ रहे है तो आप इस कमेंड में मुझसे प्रूच सकते हैं वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एं सब्सक्राइब एल बी रेली थैंक्फूल थैंक्यू